Hello, good evening to all of you. आप सभी का स्वागत है uh, ram ias पर। मेरा नाम Devi singh है और ये हमारी जो सीरीज़ है वो यूपी पीसीएस के लिए है खासकर। और यूपी पीसीएस के लिए जो current affairs है, जो घटना चक्र का, उसे हम करीब सात दिनों में कंप्लीट कर देंगे। फिर इसके साथ साथ जियोग्राफी, जैसे कि पॉलिटी मैंने तीन घंटे में कंप्लीट कर दिया है, crash course as a crash course. इसी तरह जियोग्राफी सारे सब्जेक्ट हम तीन तीन चार चार घंटे में लेकर के कंप्लीट कर देंगे। तो चलो इसे घटना चक्र थोड़ा सा हम पढ़ लेते हैं। घटना चक्र को हम करीब सात कोशिश कोशिश करेंगे तो बहुत फास्ट इसे आ, हम शुरुआत करेंगे। चलो ठीक है, देख लो। देखो भाई, राज्य खाद्य, पहला हमारा जो इशू है राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक दो हज़ार बीस इक्कीस। तो इसमें से आप देखो कि जो 2020-21 ये जो राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक है ये क्या कहता है। भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण यानी food safety and standard authority of India, आपने देखा होगा एफएसएसएआई जो है, तो कई जो आप प्रोडक्ट निकाल के देखते होगे तो उसमें लिखा रहता है कि this is authorised by FSSAI, यानी कि food safety and standard authority of India से ये क्या है, अथोराइज्ड है। तो एफएसएसआई द्वारा ये राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक को जारी किया गया है। अब इस सूचकांक को पहली बार वर्ष 2019 में विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस 7 जून के अवसर पर जारी किया गया था। तो पहला यहां से क्वेश्चन बनाएगा कि भाई ये जो सूचकांक है इसको वेरी फर्स्ट टाइम 2019 में कब, यानी विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस 7 जून को जारी किया गया था। अब भाई वर्ष 2020-21 का जो सूचकांक अपने क्रम में यह तीसरा है, ये थर्ड है, तो ये ध्यान रखिएगा, पहला क्वेश्चन यहीं से यूपीएससी बना सकता है। अब जो अभी जो रिसेंटली जारी हुआ है, अब इस सूचकांक में खाद्य सुरक्षा के मानकों के आधार पर राज्यों के प्रदर्शन का जो मूल्यांकन किया गया है, जिसमें से शामिल है कि मानव संसाधन और संस्थागत आंकड़े। देखो ये जो राज्यों के प्रदर्शन का जो मूल्यांकन है वो खाद्य सुरक्षा के मानकों के आधार पे, तो इसमें क्या क्या भाई, इसमें से आ, क्या चीजें शामिल हैं। एक तो मानव संसाधन यानी ह्यूमन रिसोर्सेज, संस्थागत आंकड़े जो संस्थागत आंकड़े हैं, और अनुपालन, प्रशिक्षण और क्षमता निर्माण, खाद्य परीक्षण और आधारभूत संरचना, निगरानी और उपभोक्ता सशक्तिकरण। तो कुछ जो आ, देखो जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है इसमें, तो 20 सितंबर 20 सितंबर 2021 को राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक जो है जो है ये तीसरा जारी हुआ है 2020-21 में। जो स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स 2020-21 जारी किया गया है और वर्ष 2020-21 के सूचकांक में देश के 36 राज्यों में से छत्तीस राज्यों और जो यूनियन टेरिटरीज हैं इनको शामिल किया गया है। अब इसमें से देखो शीर्ष कौन से किस किस स्थान पर है, जरा इसे भी देख लो। अब 100 अंकों में से देखो एक जो स्टैंडर्ड बनाया गया है 100 अंक का, तो इस 100 अंकों के आधार पर शीर्ष तीन जो बड़े राज्य हैं, गुजरात को इनमें से बहत्तर अंक प्राप्त हुए, केरल को 70 अंक प्राप्त हुए और तमिलनाडु को इसमें से चौसठ। तो ये भी पूछ सकता है सीक्वेंस से कि टॉप थ्री में कौन है, तो गुजरात, केरल और तमिलनाडु। ठीक है, ये और जैसे कि ये पश्चिमी राज्य हो गया गुजरात और केरल और ये तमिलनाडु सदर्न स्टेट्स हो गए। अब छोटे राज्यों में जो शीर्ष टॉप मोस्ट पर है तो गोवा छोटे राज्यों में टॉप मोस्ट पर है, वहीं मेघालय जो है नंबर सेकंड पर है और मणिपुर जो है नंबर थर्ड पर है। तो अगर ओवरऑल बात कर लेंगे तो गुजरात टॉप मोस्ट पर, लेकिन अगर बड़े राज्यों में तो गुजरात, केरल और तमिलनाडु, छोटे राज्यों में गोवा, मेघालय और मणिपुर। यूनियन टेरिटरीज में जो है तो जम्मू कश्मीर को है सड़सठ अंक प्राप्त हुए हैं, जम्मू कश्मीर को सड़सठ, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड को इकसठ और दिल्ली को अट्ठावन। तो सूचकांक में जो ये जो इंडेक्स है इसमें से सबसे जो निचले स्तर पर संघ राज्य क्षेत्रों में मिजोरम जो कि सबसे छोटे राज्यों में से आठवां स्थान मिजोरम का है, और अगर हम बड़े राज्यों की बात करें तो बीसवां स्थान किसका भाई, बिहार का है। लक्षद्वीप का जो है यूनियन टेरिटरीज में तो आठवां स्थान है। इस सूचकांक में बड़े राज्यों में उत्तर प्रदेश को उनसठ अंक प्राप्त होने के साथ साथ बड़े राज्यों में पांचवां स्थान प्राप्त हुआ है, पांचवां स्थान ध्यान रखना बड़े राज्यों में। वहीं बिहार को बीसवां सबसे निचले स्तर पर है। तो आपसे क्वेश्चन यहां क्या बनाएगा कि भाई कितने अंकों का इंडेक्स है, तो सौ अंकों का एक ये बना सकता है बड़े राज्यों में टॉप मोस्ट पर कौन है या ओवरऑल टॉप मोस्ट पर कौन है, तो गुजरात बहत्तर अंकों के साथ। उत्तर प्रदेश का एग्जाम है तो यहाँ जैसे यूपी पीसीएस के लिए प्रॉपरली तो ये पूछा जा सकता है कि भाई उत्तर प्रदेश प्राप्तांक जो है उनसठ में पांच, मतलब उनसठ अंक प्राप्त प्राप्तांक के साथ ये पांचवें स्थान पर बड़े राज्यों में से है। ठीक है, तो एक आपने इशू देख लिया। अब दूसरा देखो भाई, आपका ये दूसरा इशू है भाई घटना चक्र का, रेल कौशल विकास योजना। रेल कौशल विकास योजना भारत के बेरोजगार युवाओं की रोजगार क्षमता और उद्यमिता बढ़ाने के उद्देश्य से विभिन्न व्यवसायों में टेक्नोलॉजी और जो प्रशिक्षण है इसके प्रदान करने के लिए कौशल विकास कार्यक्रम है। मतलब जो रेल कौशल विकास योजना है वो भारत के बेरोजगार युवा, जो बेरोजगार मैंने इकोनॉमी के अंतर्गत पढ़ाया था, तो बेरोजगार युवाओं के लिए जो रोजगार क्षमता और उद्यमिता बढ़ाने के उद्देश्य से, तो पहले ही इसका ऑब्जेक्टिव पूछा जा सकता है। देखो कैसे क्वेश्चन बनेंगे? तो इसका ऑब्जेक्टिव ध्यान रखना कि भाई ये जो रेलगार कौशल विकास योजना है तो बेरोजगार युवाओं को रोजगार क्षमता और उद्यमिता बढ़ाने के उद्देश्य से, वहीं जो अन्य व्यवसायों में टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए एक कौशल विकास कार्यक्रम है। इसमें से इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है भाई, 17 सितंबर 2021 को रेल संचार इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव, जो कि रिसेंटली बनाए गए हैं ये अश्विनी वैष्णव साहब, तो रेल कौशल विकास योजना जो है आरकेबीपी रेल कौशल विकास योजना, इसकी शुरुआत करी गई कब भाई? सितंबर 2021 में। किसने शुरू किया? अश्विनी वैष्णव साहब, जो कि रेल संचार यानी रेल और संचार इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय इनके पास है। अब यह योजना जो है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तत्वावधान में प्रारंभ करी गई। जो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना है उन्हीं के अंतर्गत ये शुरू करी गई है। इस योजना के प्रथम तीन वर्ष की अवधि में पचास हजार, मतलब ये जो योजना है तो ब्रीफ मतलब तीन वर्ष की अवधि में पचास हजार युवाओं को प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा इस योजना के अंतर्गत, ध्यान रखना। अब स्टार्टिंग में एक हजार युवाओं उम्मीदवारों को प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा, जो अप्रेंटिस अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के अंतर्गत जो ट्रेनी को प्रदान किए गए किए जाने वाले प्रशिक्षण के अतिरिक्त होगा। यह प्रशिक्षण चार ट्रेडों इलेक्ट्रीशियन चार ट्रेडों में होगा। इलेक्ट्रीशियंस में इलेक्ट्रीशियंस को दिया जाएगा, वेल्डर्स को दिया जाएगा, मशीनिस्ट को दिया जाएगा और फिटर को। तो ये भी ध्यान रखना, चार मतलब ये जो रेल कौशल विकास योजना है इसके अंतर्गत इसमें से जो प्रशिक्षण चार क्षेत्र मतलब जो चार ट्रेडों को दिया जाएगा, इलेक्ट्रीशियंस, वेल्डर, मशीनिस्ट और फिटर। इसमें से सौ घंटे का बुनियादी प्रशिक्षण शामिल होगा और क्षेत्रीय आवश्यकताओं के अकॉर्डिंगली क्षेत्रीय रेलवे और उत्पादन इकाइयों के द्वारा अन्य ट्रेडों में प्रशिक्षण कार्यक्रम जोड़ा जाएगा। इसमें से 100 घंटे का बुनियादी प्रशिक्षण के साथ इसमें से मैंने आपको बताया और क्षेत्रीय आवश्यकताओं के अकॉर्डिंगली भी इसमें से चीजें ऐड करी जाएंगी। वहीं प्रशिक्षण निःशुल्क होगा, जो प्रशिक्षण में कोई आपको शुल्क नहीं देना पड़ेगा। प्रशिक्षण हेतु जो पात्रों का चयन जो है मैट्रिक्स में प्राप्त अंकों के अकॉर्डिंगली, टेंथ में जो आपने मार्क्स प्राप्त किए हैं उन्हीं के अंकों के अकॉर्डिंगली किया जाएगा। इस प्रशिक्षण हेतु अठारह से पैंतीस वर्ष आयु के उम्मीदवार पात्र होंगे और इस योजना के लिए nodal agency Banaras locomotive works है। मतलब इस योजना के लिए जो है नोडल एजेंसी बनारस लोक लोकोमोटिव वर्क्स है, ध्यान रखना। प्रशिक्षु का जो प्रशिक्षण है पूर्ण होने पर राष्ट्रीय रेल और परिवहन संस्थान यानी national rail and transportation institute के द्वारा आवंटित ट्रेड में प्रमाण पत्र भी दिया जाएगा, प्रदान किया जाएगा।
साथ में उपर्युक्त ट्रेडों में से जो कि प्रशिक्षण प्रदान करने के उद्देश्य से देश भर में बहत्तर रेलवे प्रशिक्षण संस्थानों को भी चिन्हित किया गया है। तो आपने जो एक ये देख लिया भाई रेल कौशल विकास योजना, तो ये एक्चुअल में किस क्षेत्र के लिए है और ये किसकी एक तरीके से जैसे कि किस कौन सी योजना के तत्वावधान पे प्रारंभ करी गई है, तो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, ये सितंबर 2021 में। ओके, ये आपने देख लिया भैया। अगला इशू है हमारा थर्ड नंबर, भारत में अपराध 2020। अब राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो द्वारा भारत में जो अपराध है क्राइम इन इंडिया रिपोर्ट प्रथम संस्करण वेरी फर्स्ट टाइम उन्नीस सौ तिरपन में प्रस्तुत करी गई। सबसे पहले जो इसका पहला संस्करण है तो उन्नीस सौ तिरपन में आता है और इसी क्रम में जो नवीनतम भारत में जो अपराध रिपोर्ट जारी करी गई है रिसेंटली यानी 2020 में। अब इसके इंपॉर्टेंट कुछ फैक्ट क्या हैं, इसमें देखोगे चौदह, इसमें से 14 दिसंबर 2021 में एनआर जो एनसीबी है national crime crime record bureau ने भारत में, देखो ये आंकड़े एक्चुअल में भारत में अपराध के आंकड़े बीस के हैं, लेकिन ये जारी कब 21 में हुए, सितंबर 21 में। तो एनसीआरबी जो है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो ने भारत में अपराध 2020 शीर्षक, शीर्षक क्या है, भारत में अपराध 2020 रिपोर्ट जारी हुई 21 में, लेकिन अपराध तो भाई 21 के हैं ना, सॉरी 20 के जो रजिस्टर्ड हुए हैं, तो इस वजह से जो इसका शीर्षक है तो ध्यान रखना वहां पे यही लिखा होगा और आप इस आ, मतलब उसमें पढ़ जाओ कि, कि भाई देखो रिपोर्ट तो आ, मतलब रिसेंटली जारी हुई थी और इसमें से आप बहुत चक्कर में फंस जाओगे, तो बिल्कुल भी नहीं। देखो पिछले वर्ष के जो डेटा रजिस्टर्ड हुए हैं थानों में, जो एफआईआर रजिस्टर्ड हुई है, जो अपराध रजिस्टर्ड हुए हैं, अरे भाई उसी रिकॉर्ड को तो ही एनसीआरबी ने जारी किया है, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो ने। तो इस वजह से भारत में जो शीर्षक इसका क्या है, भारत में अपराध 2020, इस शीर्षक के साथ रिपोर्ट को जारी किया गया है, जो कि इस श्रृंखला का जो है ये सिक्सटी एटवां संस्करण है। कौन सा भाई संस्करण है इसका, अड़सठवां संस्करण है। अब यह रिपोर्ट कैलेंडर में 1 जनवरी से 31 दिसंबर, ये रिपोर्ट जो है कैलेंडर में 1 जनवरी से 31 दिसंबर 2020 के दौरान जो अपराध हैं उन्हीं को ये बयां करती है, यानी जनवरी से 31 दिसंबर 2020 के जितने भी रिकॉर्ड हैं। अब इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में वर्ष 2020 में, देखना 2020 में कुल इसमें से छाछठ, इसमें से कितना भाई आ, जाके हाँ, छाछठ लाख एक हजार दो सौ पिचासी। कितना टोटल अगर 2020 में जो संज्ञेय अपराध कॉग्निजेबल, अभी मैं बताऊंगा कि कॉग्निजेबल और नॉन कॉग्निजेबल अपराध क्या होते हैं, तो छाछठ हजार, सॉरी, छाछठ लाख एक हजार दो सौ पचासी कॉग्निजेबल ऑफेंसेस जो क्राइम्स हैं, कॉग्निजेबल क्राइम्स रजिस्टर्ड हुए हैं, जिनमें से आप देखोगे बयालीस लाख चौवन हजार तीन सौ छप्पन, बयालीस लाख चौवन हजार तीन सौ छप्पन भारतीय दंड संहिता आईपीसी के अंतर्गत और तेईस हजार जो कि तेईस लाख छियालीस हजार नौ सौ उनतीस विशेष स्थान जो स्थानीय कानूनों के तहत अपराध रजिस्टर्ड किए गए हैं। तो ध्यान रखना कि आईपीसी के अंतर्गत बयालीस लाख चौवन हजार तीन सौ छप्पन और जो है तेईस लाख छियालीस हजार नौ सौ उनतीस ये जो आ, मतलब जो लोकल के कानून है उनके अंतर्गत, इसमें से छाछठ लाख एक हजार दो सौ पिचासी टोटल है। अब <coughs> सॉरी, अब देखो इस प्रकार के अपराधों के जो पंजीकरण में वर्ष 2020 की तुलना में दो सॉरी 2019 की तुलना में 2020 में 28% की वृद्धि दर्ज करी गई है। बहुत बड़ा अमाउंट, 28% की वृद्धि, ठीक है। अब 2020 में एक ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना कि वृद्धि दर्ज करी गई है, यही स्टेटमेंट बना देगा कि 2019 की तुलना में 20 में जो क्राइम्स में वृद्धि रजिस्टर्ड करी गई है, जो बिल, बिल्कुल कुल पचास हजार पैंतीस मामले साइबर अपराधों में दर्ज किए गए हैं, जो साइबर क्राइम्स रहे हैं, जो कि इस चीज को ये बयां करता है कि 2019 की तुलना में जो कि 19 में 2019 में चवालीस हजार सात सौ पैंतीस मामले थे, तो उसकी तुलना में करीब 2020 में 11% मामले साइबर के मामले अधिक रजिस्टर्ड हुए हैं। ठीक है, तो आपने इसे देखा। अब इंडिया जस्टिस रिपोर्ट, जरा भाई इंडिया जस्टिस रिपोर्ट को भी इसे थोड़ा सा देख लो कि ये इंडिया जस्टिस रिपोर्ट क्या है। ठीक है, 2020 देखो इंडिया जस्टिस रिपोर्ट के अंतर्गत पुलिस, न्यायपालिका, कारागार, यानी पुलिस, न्यायपालिका, कारागार, कानूनी सहायता पर भारत के राज्यों की रैंकिंग जारी करी जाती है। अब भाई इंडिया जस्टिस रिपोर्ट जो आईजेआर है ये टा, टाटा ट्रस्ट के द्वारा रिपोर्ट जारी करी जाती है। इंडिया जस्टिस रिपोर्ट का प्रथम संस्करण जो है 2019 में, मतलब नई है, 2019 में पहला संस्करण जारी हुआ। 28 जनवरी 2021 को द्वितीय इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2020 जारी की गई। 2020 की है ये, तो कब मतलब जारी करी गई? 28 जनवरी 2021 को।
इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2020 के अंतर्गत 18 बड़े और मध्यम आकार के राज्यों में, जो कि एक करोड़ से अधिक जनसंख्या में प्रथम स्थान पे जो है महाराष्ट्र, यानी पहले स्थान पे महाराष्ट्र, जो कि इसका स्कोर है पांच दशमलव सात सात प्राप्त हुआ है। ठीक है, किसमें? छोटे बड़े जो राज्य हैं, अठारह राज्यों की में, सॉरी छोटे और मध्यम जो राज्य हैं। वहीं इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2020 के अंतर्गत 18 बड़े और मध्यम आकार के राज्यों में उत्तर प्रदेश का 18वां स्थान है। उत्तर प्रदेश का 18वां स्थान है। इससे पहले मैंने एक योजना स्टार्टिंग में बताया, वहां पर क्या स्थान है देखो जल्दी से। ये आपको खाद्य और सुरक्षा सूचकांक उत्तर प्रदेश का यहाँ पे अगर हम बात करें तो पांचवा स्थान बड़े राज्यों में उनसठ अंक के साथ। अब यहां ध्यान रखना, मैंने क्या बताया कि भाई यहाँ पे उत्तर प्रदेश का अठारहवां जो कि स्कोर है तीन दशमलव एक पांच। अब ये इंडिया जस्टिस रिपोर्ट पे एक बार इसके टाइटल में नजर डालो। इंडिया जस्टिस रिपोर्ट के अंतर्गत पुलिस, ठीक है, न्यायपालिका, कारागार और कानूनी सहायता पर जो भारत के राज्यों की जो रैंकिंग जारी होती है कि हमारी पुलिस कितनी इफिशियंट है, हमें न्यायपालिका कितनी इफिशियंट है, कारागार में मतलब कुछ ऐसा तो नहीं हो रहा है, और जो कानूनी सहायता इसके आधार पे जो जारी होती है, तो उत्तर प्रदेश को भाई अठारहवां और स्कोर तीन दशमलव एक पांच, टॉप मोस्ट पे महाराष्ट्र करीब पांच दशमलव सात सात स्कोर के साथ। इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2020 के अंतर्गत सात छोटे राज्यों जो कि एक करोड़ से कम जनसंख्या है, तो प्रथम स्थान पर त्रिपुरा जो कि है प्रथम स्थान पे, इस यहाँ पे चार दशमलव पांच सात स्कोर के साथ ये पहले स्थान पर है, तो ये ध्यान रखना। ओके, अब आगे बात आती है दूसरा, स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2021। स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2021 भी सार्वभौम स्वच्छता कवरेज प्राप्त करने के उद्देश्य से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत मिशन, तो इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना। अभी हमने अक्टूबर हाल ही में गांधी जी की जयंती भी मनाई है सेकेंड अक्टूबर, तो स्वच्छ भारत मिशन कब? सेकेंड अक्टूबर 2014 को, यानी एस बी एम लॉन्च करा। और इस मिशन के दो उप मिशन भी हैं, एक स्वच्छ भारत मिशन है जो कि ग्रामीण और दूसरा है स्वच्छ भारत मिशन शहरी, तो दो उप मिशन है। स्वच्छ भारत मिशन जो ग्रामीण है तो जल शक्ति मंत्रालय द्वारा, जबकि जो स्वच्छ भारत मिशन शहरी है वो आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय द्वारा। तो यहीं से क्वेश्चन बनाएगा वो। अब देखो भाई कि स्वच्छ, आप तो देखा कि स्वच्छ जो भारत मिशन है तो ठीक है कि भाई ये तो आप लॉन्चिंग डेट भी पता चल गई, लेकिन ये जो ग्रामीण, इसके दो उप मिशन है, तो जो ग्रामीण स्वच्छ भारत मिशन है वो किसके द्वारा भाई, वो जो है वो जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा, और जो शहरी है ये आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय के द्वारा प्रशासित होते हैं। इस मिशन के तहत ग्रामीण भारत में 100 मिलियन शौचालय, ध्यान रखना 100 मिलियन शौचालय के निर्माण के माध्यम से सेकेंड अक्टूबर 2019 तक देश के सभी गांवों, ग्राम पंचायतों, जिलों और राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों को जो है अपने खुले में शौच मुक्त यानी जो ओडीएफ होता है ओपन डिफिकेशन फ्री कर दिया गया है, ओपन डिफिकेशन फ्री कर दिया गया है। अब खुले में शौच मुक्त स्थिति को बनाए रखने के उद्देश्य से स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण जो है द्वितीय चरण, द्वितीय फेज पर है, ओडीएफ प्लस में प्रवेश कर चुका है ये, ठीक है, ओडीएफ प्लस, तो ये दूसरे फेज पर है जो ग्रामीण है, ध्यान रखना, इससे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं कि भाई 9 सितंबर 2021 को स्वच्छ भारत मिशन जो है चरण सेकंड के अंतर्गत स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2021 लॉन्च किया गया, दूसरा फेज, जो कि देश का ओडीएफ प्लस गतिविधियों में तेजी लाने के उद्देश्य से सर्वेक्षण को पेयजल और स्वच्छता विभाग के द्वारा संचालित किया जाएगा। वहीं इससे ये देखो, इससे पूर्व स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण को 2018 और 19 में संचालित किया गया था। अभी स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2021 यानी एसएसजी जो है, स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2021 के अंतर्गत देश भर के करीब छह सौ अट्ठानवे जिलों में से 17,475 गांव को आच्छादित किया गया है, मतलब किया जाएगा सॉरी। वहीं एसएसजी 2021 ओडीएफ जो स्थायित्व और गांव में ओडीएफ प्लस के कार्यान्वयन के मूल्यांकन पर यह केंद्रित करेगा। वहीं एसएसजी 2021 में कई तत्व एलिमेंट्स को शामिल किया गया है, जैसे कि इसमें से क्या क्या है एसएसजी 2021 यानी जो स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 है, तो ठोस, तरल और प्लास्टिक अपशिष्ट का आकलन, वहीं मल अपशिष्ट प्रबंधन की व्यवस्था, मासिक धर्म संबंधी स्वच्छता यानी मेंस्ट्रुअल हाइजीन से संबंधित जागरूकता और मासिक धर्म संबंधी अपशिष्ट यानी मेंस्ट्रु-, जो मेंस्ट्रुअल वेस्टेज के प्रबंधन का निपटान, तो ये ध्यान रखना। अगला है स्वच्छ आइकॉनिक स्थल। भाई ये स्वच्छ आइकॉनिक स्थल क्या है इसे देख लो। 25 फरवरी 2021 को जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण की स्वच्छ आइकॉनिक स्थल यानी एसआईपी स्वच्छ आई, आइकॉनिक प्लेसेस, प्लेसेस जो है पहले चरण के तो, मतलब पहल के चौथे चरण के अंतर्गत 12 आइकॉनिक स्थलों के चयन की घोषणा करी है। दोबारा सुनो भाई, ये स्वच्छ आइकॉनिक स्थल जो है 25 फरवरी 2021 को जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण की और स्वच्छ आइकॉनिक स्थल एसआईपी जो है ये पहले पहल के मतलब जो इनिशिएटिव के चौथे चरण के अंतर्गत 12 आइकॉनिक स्थलों का चयन किया है। इसमें से 12 आइकॉनिक स्थल क्या क्या हैं? अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र में है, सांची का स्तूप जो कि है मध्य प्रदेश में है, कुंभलगढ़ का किला भी मध्य प्रदेश में है, ध्यान रखना राजस्थान में नहीं है, बहुत बच्चे राजस्थान लगाते हैं। <coughs> जैसलमेर का किला राजस्थान, रामदेवरा जैसलमेर राजस्थान, वहीं गोलकुंडा का किला हैदराबाद तेलंगाना, सूर्य मंदिर कोणार्क उड़ीसा, रॉक गार्डन चंडीगढ़ बहुत पॉपुलर, डल झील श्रीनगर एंड जम्मू कश्मीर, बांके बिहारी मंदिर मथुरा उत्तर प्रदेश, आगरा का किला आगरा उत्तर प्रदेश और कालीघाट मंदिर पश्चिम उत्तर प्रदेश। यूपी का एग्जाम है तो भाई इससे संबंधित तो बांके बिहारी मंदिर और आगरा का किला स्वच्छ आइकॉनिक स्थल हैं 12 में से उत्तर प्रदेश के दो हैं, आगरा का किला, बांके बिहारी मंदिर और आगरा का किला, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। स्वच्छ आइकॉनिक स्थल पहल का उद्देश्य जो है देश के प्रतिष्ठित यानी आइकॉनिक धरोहर और आध्यात्मिक सांस्कृतिक स्थलों को स्वच्छ पर्यटकों गंत, जो गंतव्यों हैं यानी जो स्वच्छ टूरिस्ट डेस्टिनेशंस के तौर पे इसको रूपांतरित करना है। ओके, <coughs> ये इतने आपने देखा। एक अगला हमारा जो इशू है सुजलाम अभियान। ये सुजलाम अभियान क्या है? 25 अगस्त 2021 को आजादी का अमृत महोत्सव के अंग के तौर पे जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा सुजलाम अभियान, सुजलाम अभियान का शुभारंभ किया गया। ओडीएफ जो स्थायित्व यानी ओडीएफ सस्टेनेबल और जो है यानी गंदा जल यानी जो ग्रे वाटर मैनेजमेंट है तो गंदा जल प्रबंधन, तो इसके लिए एक मान लो कि सौ दिवसीय अभियान है, ध्यान सुनना, ये सौ दिवसीय अभियान है सुजलाम अभियान। ये कब? 25 अगस्त 2021 को आजादी के अमृत महोत्सव के अंग के तौर पे। अब इस अभियान के तहत जो है इसमें <clears throat> प्रमुख क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा। एक तो ये पहला कि 10 लाख जो सोख्ता गड्ढे जो सॉक पिट्स होते हैं उनका निर्माण किया जाएगा, वहीं शौचालयों की मरम्मत और नए परिवारों तक शौचालयों की पहुंच। यह अभियान देश के गांव में अल्प समय में त्वरित गति यानी ओडीएफ प्लस के दर्जे को प्राप्त करने के उद्देश्य से संचालित होगा। अब इंदौर जो है भारत का पहला जल आधिक्य शहर है। 11 अगस्त 2021 को केंद्रीय आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय ने इंदौर को भारत का पहला जल आधिक्य यानी वाटर प्लस शहर भी घोषित किया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। और इंदौर ने स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 के तहत देश के पहले जल आधिक्य शहर वाटर प्लस सिटी होने का प्रमाण पत्र भी दिया है। इंदौर को भारत के सबसे स्वच्छ शहर का दर्जा भी प्राप्त है, जो कि ये लगातार चौथी बार है, फोर्थ टाइम, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। <coughs> इसे देखो, एनआईआरएफ NIRF India rankings 2021। देखो भाई ये एनआईआरएफ और इंडिया रैंकिंग 2021 क्या है? केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत, यानी केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क की शुरुआत 19 सितंबर 2015 को की गई थी, जो कि एनआईआरएफ यानी एन यानी N is stand for national, I is stand for institute and R is stand for ranking and F is stand for framework. तो नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क की जो शुरुआत है यानी 29 सितंबर 2015 में करी गई थी। एनआईआरएफ जो है देश भर में उच्च शिक्षा संस्थानों को रैंकिंग प्रदान करने के लिए एक कार्य प्रणाली का ब्लूप्रिंट तैयार करता है। सिंपल है कि जो एनआईआरएफ है, जो हायर एजुकेशन है, उसकी रैंकिंग देने के लिए एक क्या है आ, का, यानी जो कार्य प्रणाली है वर्क एक्शन लेकर के एक ब्लूप्रिंट तैयार करता है। अब इंडिया रैंकिंग का जो है, रैंकिंग्स का प्रथम संस्करण अप्रैल 2016 में जारी हुआ था। अब देखो भाई सितंबर 2021 को केंद्रीय मंत्री जो हैं धर्मेंद्र प्रधान, शिक्षा मंत्री हैं, तो <coughs> धर्मेंद्र प्रधान जी ने नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क के अंतर्गत देश के उच्च शिक्षा संस्थानों की इंडिया रैंकिंग 2021 जारी की है। यह एनआईआरएफ इंडिया रैंकिंग का ये छठवां संस्करण है, तो ये याद रखना, ये पूछा जा सकता है छठवां संस्करण पहला कब जारी हुआ, 2016 में। इसमें से जो ओवरऑल जो श्रेणी के साथ विश्वविद्यालय, कॉलेज, अनुसंधान संस्थानों की श्रेणी रैंकिंग जारी करी गई है। साथ ही सात विषयों यानी जो इसमें से आप देखोगे जो सात विषयों हैं, जैसे कि इंजीनियरिंग, मैनेजमेंट यानी प्रबंधन, फार्मेसी और लॉ यानी विधि, चिकित्सा मेडिकल और वास्तुकला आर्किटेक्चर और दंत चिकित्सा यानी डेंटल, तो इनमें भी संस्थानों को रैंक प्रदान करी गई है। वहीं वर्ष 2021 में इंडिया रैंक्स में पहली बार अनुसंधान संस्थानों को रैंक प्रदान की, प्रदान की गई है। 2021 में जो अनुसंधान संस्थान है। अब भाई रैंकिंग फ्रेमवर्क के तहत जो है संस्थानों का जो मूल्यांकन और मानदंडों जो है <coughs> पैरामीटर्स के एक आ, उसमें से पांच विस्तृत समूहों के आधार पे क्लासिफाइड किया गया है। पहला क्या है भाई, शिक्षण अधिगम और संसाधन यानी टीचिंग्स, लर्निंग्स एंड रिसोर्सेस, पहला आधार है, ध्यान रखना। दूसरा क्या है भाई, रिसर्च प्रोफेशनल्स एंड प्रैक्टिस। तीसरा क्या है, ग्रेजुएशन आउटकम्स, स्नातक परिणाम। जो चौथा है ये आउटरीच एंड द इंक्लूसिव यानी जो इंक्लूसिविटी यानी समावेशिता, जैसे समावेशन इंक्लूवेशन होता है, इन, इंक्लूजन होता है तो ये इंक्लूसिविटी, ओके। अब फिर है इसमें से बोध है, मतलब परसेप्शन, ओके। तो ये पांच आधार हैं। इस सर्वेक्षण में देश भर के सरकारी और गैर सरकारी उच्च शिक्षण संस्थानों को शामिल किया गया है। उच्च शिक्षण संस्थानों की समग्र यानी ओवरऑल सूची में 10 स्थान प्राप्त करने वाले संस्थान हैं। अब टॉप में कौन है? तो पहला रैंक भैया आईआईटी मद्रास को प्राप्त हुआ है, जो एनआईआरएफ की रैंकिंग है, ठीक है। छियासी स्कोर आया है, छियासी दशमलव सात, मतलब छियासी दशमलव सात छह। पहला किसे भाई? ये आईआईटी मद्रास को चेन्नई शहर में है। दूसरा है भारतीय विज्ञान संस्थान जो कि बेंगलुरु में है, बयासी स्कोर मिला है। तीसरा है आईआईटी बॉम्बे मुंबई में, इसको बयासी दशमलव पांच दो स्कोर मिला है। चौथा है आईआईटी दिल्ली, यानी जो मतलब आईआईटी दिल्ली नई दिल्ली में इक्यासी दशमलव सात पांच स्कोर मिला है। पांचवा आईआईटी कानपुर। तो ये ध्यान रखना, ये ऐसे इसका कुछ मतलब ये स्कोर दिया गया है। फिर आईआईटी खड़गपुर, आईआईटी रुड़की, आईआईटी गुवाहाटी और फिर है आ, मतलब जेएनयू जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय नई दिल्ली, छाछठ स्कोर मिला इसको। दसवें नंबर पर उत्तर प्रदेश की बीएचयू जो है बनारस यूनिवर्सिटी है, तो ये ध्यान रखना तिरसठवें स्कोर के साथ। तो ये उत्तर प्रदेश वाला ध्यान रखना। एनआई जो एनआईआरएफ की इस रैंकिंग में शीर्ष दस पे उत्तर प्रदेश में, अच्छा उत्तर प्रदेश में एक चीज और है, ये तो भूल ही गए थे, कानपुर जो है कहाँ गया, ये पांचवें स्थान पर और दसवें स्थान पर ये उत्तर प्रदेश के संस्थान है। तो जो आईआईटी कानपुर और बनारस हिंदू विश्वविद्यालय को स्थान दिया गया है, तो दो संस्थान उत्तर प्रदेश के शामिल हैं। उच्च शिक्षा संस्थानों की समग्र सूची में उत्तर प्रदेश के जो संस्थानों की बात करें तो पांचवीं रैंक पर आईआईटी जो कानपुर छिहत्तरवें छिहत्तर दशमलव पांच स्कोर है, दसवें नंबर पर भी बीएचयू है और अठारहवें नंबर पर एएमयू है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है। अट्ठाईसवें नंबर पर आईआईटी बीएचयू है, अगेन आईआईटी बीएचयू। तैतालीसवें नंबर पर एमईटी विश्वविद्यालय गौतम बुद्ध नगर है, उत्तर प्रदेश का ही है। साठवें नंबर पर जो है ये मेडिकल कॉलेज है, King George medical college Lucknow. और चौरासीवें नंबर पर शिव नारायण विश्वविद्यालय गौतम बुद्ध नगर है। फिर अट्ठासीवें नंबर पर आपको मोतीलाल नेहरू राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान प्रयागराज, ठीक है, तैतालीस दशमलव जीरो चार स्कोर के साथ, जिसको एनआईटी बोलते हैं, ठीक है, प्रयागराज में है, ठीक है। <coughs> ये मतलब ध्यान रखना, ये रैंकिंग है, ओके। विश्वविद्यालय श्रेणी में भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु को प्रथम, ठीक है, जो भारतीय विज्ञान संस्थान में, ठीक है, तो बेंगलुरु को फर्स्ट, जवाहरलाल नेहरू जो है विश्वविद्यालय नई दिल्ली को द्वितीय और बनारस हिंदू विश्वविद्यालय यानी वाराणसी को तीसरा स्थान मिला है। यानी विश्वविद्यालय श्रेणी की बात कर रहा हूं तो भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु को फर्स्ट, जवाहरलाल नेहरू को सेकंड जो कि नई दिल्ली में, और वही बनारस हिंदू विश्वविद्यालय को जो बनारस में इसे तीसरा स्थान। इंजीनियरिंग श्रेणी में प्रथम और द्वितीय स्थान अगर अगर हम बात करें तो आईआईटी मद्रास और आईआईटी दिल्ली को प्राप्त हुआ है। ठीक है, जैसे कि एक बार और देख लो कहीं आप <coughs> ये देखो तो इसमें से आईआईटी, ठीक। अब भाई आ, देखो इसमें से प्रबंधन में, जैसे कि प्रबंधन की श्रेणी में आईआईएम अहमदाबाद को पहला स्थान मिला हुआ है, आईआईएम बेंगलुरु को दूसरा स्थान मिला हुआ है, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स नई दिल्ली को चिकित्सा में पहला स्थान मिला हुआ है, national law school of India university Bengaluru को जो कि पहला स्थान मिला हुआ है। दंत चिकित्सा की श्रेणी में Manipal college of dental sciences जो है उडुपी कर्नाटक, इसको पहला स्थान। सॉरी, फार्मेसी श्रेणी में लगातार तीसरे वर्ष जो है जामिया हमदर्द नई दिल्ली इसको मिला हुआ है, प्रथम स्थान मिला हुआ है। कॉलेज श्रेणी में लगातार पांचवें स्थान पर मिरांडा हाउस नई दिल्ली है कॉलेज की श्रेणी पे। सॉरी हाँ। अनुसंधान संस्थानों की श्रेणी में भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। ठीक है, तो ये कुछ स्थान रहे हैं। कार्बी एंगलोंग समझौता, ये अगला इशू है हमारा। देख लो भाई, कार्बी एंगलोंग समझौता क्या है। कार्बी एंगलोंग जो है ये मध्य असम में स्थित एक बड़ा जिला है। तो पहले तो ये जान लो कि ये कहाँ का जिला है, तो असम का कार्बी एंगलोंग। और ये बृहत जनजा मतलब नृजातीय आदिवासी समूहों और कार्बी, डिमासा, बोडो, कुकी, हमार, आ, ये आदिवासी ग्रुप हैं, ध्यान रखना, तिवा, गारो, मान, रेंगमा, नागा। इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, यही पूछ लेगा इनमें से कौन से आदिवासी ग्रुप हैं जो कि असम से संबंधित हैं। तो ध्यान रखना, कार्बी तो समझी जाओगे कि भाई कार्बी एंगलोंग, डिमासा इंपॉर्टेंट है, बोडो भी पॉपुलर रहा है, कुकी पॉपुलर रहा है, हमार, तिवा, गारो, मान, रेंगमा, नागा, ये इनके ये मतलब जो है मिलन बिंदु है। अब इन आदिवासी समूहों में कार्बी का प्रमुख स्थान है, जो कार्बी जो कि ये अपने विद्रोही गुटों के माध्यम से 1980 के दशक के उत्तरार्ध में ही अपने के आ, मतलब अपने लिए एक अलग राज्य की कंटिन्यूअसली मांग कर रहा है। इस वजह से ये काफी मुद्दा बना और फिर इसका जो है ये समझौता हुआ। देखो ये 4 सितंबर 2021 को नई दिल्ली में गृह मंत्री अमित शाह जी ने और असम के जो मुख्यमंत्री हैं तो वहां के मुख्यमंत्री कार्बी एंगलोंग स्वायत्त परिषद, Karbi Anglong autonomous council CAAC के प्रतिनिधियों और पांच उग्रवादी समूहों के प्रति ये बीच जो कार्बी एंगलोंग एग्रीमेंट हुआ है। बातचीत के दौरान जो मतलब बातचीत में जो शामिल महत्वपूर्ण जो प्रतिनिधि गुट हैं, ये ध्यान रखिएगा, ये भी पूछा जा सकता है। तो जैसे कि People's Democratic Council of Karbi, ध्यान से सुनना, People's Democratic Council of Karbi Longri, यानी <clears throat> दूसरा है Karbi Longri North Cachar Hills Liberation Front, तीसरा है Karbi People's Liberation Tigers, Kuki Liberation Front, United People's Liberation Army. तो यूपीएलए, केएलएफ यानी केपीएलटी, केएलएनएफ, केएनएलएफ और फिर है पी यानी पीडीसी के, और इसमें ये मतलब ये सारी चीजें हैं। ठीक है, शांति समझौता के लिए पूर्व प्रयास, तो देखो केंद्र और राज्य सरकार विद्रोही गुटों के साथ एग्रीमेंट और समस्या के समाधान के लिए लंबे टाइम से प्रयास कर रही थी। इसी क्रम में शांति समझौते पर जो है सहमति पत्रों, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है, इसको दो बार, एक तो उन्नीस सौ पंचानवे और 2011 में तीनों पक्षों जो कि केंद्र, राज्य और जो विद्रोही गुट है इनके बीच ये साइन हो चुके थे। लेकिन इसमें से जो कुछ मतभेद थे इसके चलते उदा, उदासीनता की वजह से जो इसका प्रतिफल है वो नहीं मिल पाया। अब भाई पुनः सरकार ने तेरह सॉरी तेईस फरवरी 2021 को कार्बी के जो पांच प्रमुख उग्रवादी समूह हैं तो उनको हथियार डालने और वार्ता करने पर राजी कर लिया है। समझौते के कुछ पॉइंट है कि इस बिंदु के तहत पांच प्रमुख उग्रवादी समूहों के को एक हजार से ज्यादा जो सशस्त्र उग्र, उग्रवादियों ने हथियार डाल दिए हैं और हिंसा जो है तो त्याग करके समाज की मुख्य धारा में शामिल हो गए हैं। कार्बी क्षेत्र के विकास के लिए अगले पांच वर्षों में एक हजार करोड़ रुपए और केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा आवंटित किए जाएंगे। वहीं केएएसी के अधिकार क्षेत्र के बाहर रहने वाले जो कार्बी लोगों के विकास के लिए असम सरकार के द्वारा कार्बी कल्याण परिषद, कार्बी वेलफेयर काउंसिल का गठन किया जाएगा। ओके, इसी के अंतर्गत असम की क्षेत्रीय और प्रशासनिक अखंडता को प्रभावित किए बिना कार्बी एंगलोंग जो स्वायत्त ऑटोनॉमस यानी जो काउंसिल्स है तो इसको अधिक से अधिक ऑटोनॉमी दी जाएगी। कार्बी एंगलोंग स्वायत्त परिषद के संसाधनों को पूरा करने के लिए राज्य की जो कंसोलिडेटेड फंड है इसमें संशोधन किया जाएगा। कार्बी एंगलोंग राज्य की कंसोलिडेटेड फंड में ध्यान रखना, इसमें से सांस्कृतिक और भाषाई पहचान की सुरक्षा संरक्षण प्रदान किया जाएगा। उग्रवादियों के पुनर्वास का भी इसमें से प्रावधान भी समझौता शामिल है। अब आता है पूर्वोत्तर क्षेत्र जिला सतत विकास लक्ष्य और सूचकांक और डैशबोर्ड 2021 भाई 26 अगस्त 2021 को नीति आयोग और पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्रालय ने सतत विकास लक्ष्यों यानी एसडीजी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को स्थानीय बनाने की दिशा में पूर्वोत्तर क्षेत्र जिला सतत विकास लक्ष्य सूचकांक यानी N E R D S D I S D G I और डैशबोर्ड बेसलाइन रिपोर्ट 2020-21 के पहले संस्करण को जारी किया है। तो पहला तो आपका ये है कि भाई जो पूर्वोत्तर क्षेत्र जो जिला सतत विकास लक्ष्य सूचकांक और डैशबोर्ड 2021, तो इसे भी ध्यान रखिएगा। इसमें से ये मतलब ध्यान रखना N E R D S D G I जो डैशबोर्ड संयुक्त राष्ट्र यू एन डी पी है, तो विकास कार्यक्रम नीति आयोग और पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्रालय के द्वारा अपनी तरह का एक पहला ये संयुक्त प्रयास है। और यह जो सूचकांक नीति आयोग के एसडीजी इंडिया इंडेक्स पर बेस्ड होगा। एसडीजी प्राप्त करने की दिशा में क्षेत्र और उसके जो जिलों की सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और पर्यावरणीय स्थिति पर अंतर्दृष्टि प्रदान करेगा। तो ये रहा। इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट कुछ हैं कि N E R D S D G जो है और डैशबोर्ड दो हज़ार बीस सॉरी इक्कीस बाईस पूर्वोत्तर के आठ राज्यों में अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा, तो जो आठ राज्य हैं यानी सेवन सिस्टर और इसमें से ये, तो ये सारे जो हैं यानी सिक्किम और सेवन सिस्टर, तो इसके सभी जिलों की प्रगति को चौरासी संकेतक इंडेक्स के आधार पर मेजरमेंट किया जाएगा, जो कि स्टैटिक्स प्रोग्राम कार्यान्वयन मंत्रालय यानी जो है सांख्यिकी कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के राष्ट्रीय संकेतक फ्रेमवर्क या एनआईएफ के संबंध से संबद्ध रहेगा। वही ये चौरासी जो इंडेक्स हैं इसमें से पंद्रह वैश्विक लक्ष्यों को शामिल करते हैं और गणना हेतु <coughs> किए गए चौरासी संकेतकों में से चालीस प्रतिशत केंद्रीय मंत्रालय और राष्ट्रीय स्तर के सर्वेक्षण और साठ प्रतिशत जो है राज्य के स्रोतों से प्राप्त किए गए हैं। प्रत्येक जिला के लिए जो एनईआर और एसडीजी इंडेक्स एसडीजी वार है तो पंद्रह सतत विकास लक्ष्यों के आधार पर स्कोर की गणना करता है। वहीं एसडीजी चौदह और सत्रह की इस गणना से बाहर रखा गया है। प्रत्येक जिले के प्रदर्शन को जीरो से सौ के पैमाने पर मापा जाता है। यदि किसी जिले ने सौ अंक प्राप्त कर लिए हैं तो इसका अर्थ यह है कि उस जिले के वर्ष दो हज़ार तीस हेतु निर्धारित लक्ष्यों को प्राप्त कर लिया है। जो ये इंडेक्स है पचहत्तर दशमलव आठ सात अंक के साथ पूर्वी सिक्किम जिला पहले और जो है पचहत्तर दशमलव सात तीन अंक के साथ जो है गोमती और उत्तरी जो त्रिपुरा है उसके दूसरे स्थान पर है। रिपोर्ट कह रही है कि भाई क्षेत्र के जो एक सौ तीन जिलों के जिलों के अंक तिरपन से लेकर के पचहत्तर दशमलव आठ सात प्रतिशत तक ये विस्तृत है। इनमें से तिरपन अंक के साथ जो है किफिरे जो कि नागालैंड ये अंतिम स्थान पर है, ठीक है। वहीं रैंकिंग में 103 जिलों में से चौसठ जिले समग्र अंक और रैंकिंग के आधार पर बेहतर प्रदर्शन करने वाले अग्रणी श्रेणी में फ्रंट रनर हैं। इसके अंतर्गत जो चौंतीस जो रेस्ट हैं तो इस जिले में अच्छा प्रदर्शन परफॉर्मर्स करने वाले वर्ग में हैं। सिक्किम त्रिपुरा के सभी जिले अग्रणी श्रेणी में हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। जबकि कोई भी जिला आकांक्षी जिला जो एस्पिरेंट्स जो आकांक्षी जिला है या लक्ष्य प्राप्तकर्ता जो अचीवर श्रेणी में शामिल नहीं है, तो ये भी इंपॉर्टेंट रखिएगा। सिक्किम की जो राज्य मछली के बारे में थोड़ा सा देख लो, 18 सितंबर 2021 को जारी एक अधिसूचना के माध्यम से सिक्किम सरकार ने कॉपर महसीर, ध्यान से सुनना, कॉपर महसीर, तो जिसे स्थानीय तौर से इसको कैटली, आपने सुना होगा जो कैटली होती है, इसको उसने राज्य राज्य मछली स्टेट फिश घोषित किया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है। वहीं कॉपर मसहीर का वैज्ञानिक नाम जो है इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी सुन लो, नियोलियोसिलस और हेक्सागोनोलेपिस इसका ये वैज्ञानिक नाम है। नियोलिसोचिलस जो है हेक्सागोनोलेपिस इसका वैज्ञानिक नाम है। यह मछली मुख्य तौर से तीस्ता और जो रंगित नदियों और उनकी सहायक नदियों पर पाई जाती है। वर्ष उन्नीस सौ बानवे में राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान परिषद ने जो राष्ट्रीय मत्स्य आनुवांशिकी संशोधन ब्यूरो लखनऊ के कैटली मछली को एक लुप्त प्राय प्रणाली के मतलब प्रजाति के तौर पे क्लासिफाई किया था। वर्ष 2014 में अंतरराष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ आईयूसीएन ने इसे लुप्त प्राय श्रेणी यानी इंडेंजर्ड में वर्गीकृत किया है। इंपॉर्टेंट क्या है, एक तो यहां से इन्वायरमेंट का भी एक क्वेश्चन बन जाएगा कि जो ये आपका जो कैटली है या जो कॉपर महासीर है, तो आईयूसीएन ने इसको कौन सा दर्जा दिया है, ये इंडेंजर्ड कैटेगरी में है, ये लुप्त प्राय श्रेणी में है, ध्यान रखना, ठीक है। दूसरा ये कि इसको भारत में जो राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान परिषद ने राष्ट्रीय मत्स्य अनुवांशिक संशोधन ब्यूरो लखनऊ ने कैटली को लुप्त प्राय प्रणाली में क्लासिफाई 1992 में कर दिया था। ओके, <clears throat> भारतीय स्मार्ट सिटी पुरस्कार 2020 पूछा ही पूछा जाता है। 25 जून 2021 को केंद्रीय आवासन शहरी कार्य मंत्रालय ने भारतीय स्मार्ट सिटीज पुरस्कार प्रतियोगिता यानी आईएसएसी 2020 की घोषणा की है, लेकिन ये 21 में करी गई है। अब इन पुरस्कारों की घोषणा तीन परिवर्तनकारी शहरी मिशनों यानी स्मार्ट सिटीज मिशन जो है अमृत यानी Amrit Atal mission for the urban rejuvenation and urban transformation और प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी की छठवीं वर्षगांठ के तौर पे इसे उपलब्ध करवाई गई थी। अब मैं ये बता दूं, ये तीनों योजनाएं जो हैं शहरी कायाकल्प के लिए एक मतलब एक दूरदर्शी कार्यक्रम का हिस्सा है। जो आईएसएसी है तो यानी आईएसएसी स्मार्ट सिटी पुरस्कार प्रतियोगिता, तो इसमें उत्तर प्रदेश ने राज्य कैटेगरी में पहला स्थान हासिल किया है, इस वजह से इंपॉर्टेंट है। राज्यों की कैटेगरी में आईएसएसी, आईएसएसी मतलब जो स्मार्ट आई स्मार्ट सिटीज पुरस्कार प्रतियोगिता के अंतर्गत इसमें से इसको पहला स्थान मिला है। आईएसएसी 2020 के तहत इस आ, सिटी अवार्ड के संयुक्त विजेता के तौर पे इंदौर और सूरत को घोषित किया गया है। ध्यान रखना, आ, मतलब इसे जो आ, सिटी अवार्ड है तो संयुक्त तौर पे, तो इसमें से सूरत और इंदौर को। अब देखो वर्ष 2019 में स्मार्ट सिटीज में सूरत एकमात्र विजेता 2019 में था, लेकिन इस समय जो 20 की रिपोर्ट है तो सूरत और आ, सूरत के साथ साथ इंदौर। ओके, आईएसएसी 2020 जो है आईएसएसी भारतीय स्मार्ट सिटीज पुरस्कार 2020 के अंतर्गत केंद्र शासित प्रदेश केंद्र शासित प्रदेश और अवार्ड का विजेता चंडीगढ़ को भी घोषित किया गया है। केंद्र शासित प्रदेशों में विजेता कौन है भाई? यहाँ चंडीगढ़ है। अहमदाबाद को स्मार्ट सिटीज लीडरशिप अवार्ड प्राप्त हुआ है। इसके बाद वाराणसी और रांची जो कि इसमें से वाराणसी और रांची दूसरे और तीसरे स्थान पर हैं। ठीक है, स्मार्ट सिटी लीडरशिप अवार्ड ध्यान रखना, वाराणसी आ, मतलब अहमदाबाद टॉप मोस्ट, फिर वाराणसी सेकंड और रांची थर्ड नंबर पे झारखंड का। Climate climate smart citizen assessment framework है 2.0 या फिर 0 CSCAF, तो CSCAF यानी 2.0 के तहत सूरत, इंदौर, अहमदाबाद, पुणे, विजयवाड़ा, राजकोट, विशाखापत्तनम, पिंपरी चिंचवाड़ा, बड़ोदरा, ये मतलब टॉप में जो परफॉर्मेंस के आधार पे नौ टॉप शहर हैं। पहला भाई सूरत, इंदौर, ठीक है, अहमदाबाद, पुणे। ध्यान रखना इन्हें चार मतलब जो है चार स्टार रेटिंग प्रदान करी गई है, तो ये भी ध्यान रखना। अगला है भाई राष्ट्रीय खाद्य तेल ऑयल पॉम मिशन। ये क्या है भाई पॉम मिशन? इसे देखो, तिलहन खाद्य तेल दो अत्यधिक संवेदनशील आवश्यक वस्तु है, तिलहन और ये जो है खाद्य तेल, यानी एसेंशियल कमोडिटी है। तो पहला तो क्वेश्चन यहीं से बन जाएगा कि एसेंशियल कमोडिटी है। भारत विश्व में तिलहनों के सबसे बड़े उत्पादकों में से है, तो ये एक क्वेश्चन बना देगा कि तिलहन में टॉप मोस्ट पर है। भारत में मूंगफली, सरसों, मतलब मूंगफली, सरसों, सफेद सरसों, एक काला सरसों भी होता है, एक सफेद यानी येलो कलर का होता है, ठीक है।
तिल, कुसुम, असली, काला तिल, एरंडी, इसको अंडी बोलते हैं, एरंडी है वो, परंपरागत तौर पे उगाए जाने वाले प्रमुख तिलहन हैं। तो इसमें ध्यान रखना मूंगफली भी, तो तिलहन में सरसों, सफेद सरसों, काला सरसों, ये सरसों मतलब वही जनरली काला सरसों, तिल, कुसुम और अलसी, काला तिल और अरंडी जो कि इसे रेणी भी बोलते हैं। तो ये ध्यान रखना परंपरागत तौर से उगाए जाने वाले तिलहन प्रमुख तिलहन हैं। 1986 में तिलहनों पर जो प्रौद्योगिकी mission, technology mission on the oil seeds की स्थापना ने देश में खाद्य तेल अर्थव्यवस्था के विकास में इंपॉर्टेंट योगदान दिया और इस मह, इस मिशन को वर्ष 2014 में राष्ट्रीय तिलहन और तेल मिशन जो है तो <clears throat> इसमें इसको परिवर्तित कर दिया। तो किसमें भाई जो ये खाद्य तेल अर्थव्यवस्था में जो ये मतलब तिलहनों पर जो प्रौद्योगिकी मिशन के अंतर्गत इसको राष्ट्रीय तिलहन और तेल पाम मिशन में 2014 में कन्वर्ट कर दिया गया। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं। 18 अगस्त 2021 को प्रधानमंत्री जी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्री जो मंत्रिमंडल है तो इसने राष्ट्रीय खाद्य तेल एवं पॉम यानी ताड़ मिशन, ठीक है, तो NMEOP national mission on the edible oil, oil palm की शुरुआत को मंजूरी प्रदान करी है। वहीं एक नई जो केंद्र प्रायोजित योजना, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड योजना के तौर पे लॉन्च इस मिशन के अंतर्गत पूर्वोत्तर क्षेत्र और अंडमान निकोबार आइलैंड पर विशेष तौर से केंद्रित किया जाएगा। इस मिशन का उद्देश्य अगर बात करें तो 2025-26 तक ऑयल पाम 6.5 लाख हेक्टेयर अतिरिक्त क्षेत्र को आच्छादित करेगा और इसे बढ़ा करके 10 लाख हेक्टेयर तक करना है। कच्चे ताड़ तेल की बात करें हम अगर, तो भाई जो क्रूड पॉम ऑयल के उत्पादक को वर्ष 2025 26 में ग्यारह दशमलव मतलब बीस यानी दो कहते हैं इसे, तो दो लाख टन और वहीं दो हजार उनतीस तीस में 28 लाख टन तक पहुंचाना है। वहीं तिलहन उत्पादक जो उत्पादन वर्ष 2014-15 में 275 लाख टन से बढ़ा करके 2020-21 में ये कितना 365 लाख टन तक पहुंच गया है, मतलब वृद्धि हुई है, ये स्टेटमेंट बनाएगा। इस योजना के लिए 11,040 करोड़ रुपया, ध्यान से सुनना, ये जो योजना है पाम मिशन, तो इसके लिए 11,040 करोड़ रुपया वित्तीय जो है परिव्यय किया गया है। एक मिनट, ये तो कहां पर थे हम?
काफी पीछे हो गए थे ना, अच्छा अभी यहाँ पर, हम्म, यहाँ पर था, ठीक है। तो ये अब कुल परिव्यय में आठ हजार आठ सौ चौरासी करोड़ रुपए केंद्र सरकार वहन करेगी, जबकि दो हजार एक सौ छियानवे करोड़ रुपया राज्य सरकार वहन किया जाएगा। जालियांवाला बाग शताब्दी स्मारक पार्क, यहां से क्वेश्चन बनेगा। जालियांवाला बाग जो है राष्ट्रीय स्मारक अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के माध्यम से जालिया जालियांवाला बाग एक राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया है, एक राष्ट्रीय स्मारक, नेशनल मेमोरियल, ठीक है। इस स्मारक का प्रबंधन जालियांवाला बाग स्मारक जो राष्ट्रीय स्मारक ट्रस्ट, जालियांवाला जे एम जालियांवाला बाग जो राष्ट्रीय नेशनल स्मारक ट्रस्ट मेमोरियल ट्रस्ट के द्वारा प्रबंधन किया जाएगा। ग्यारह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से ग्यारह अप्रैल दो हज़ार बीस तक जालियांवाला बाग हत्याकांड के शताब्दी समारोह जो है, इसमें शताब्दी समारोह का आयोजन किया गया। पूछा जा सकता है थर्टीन अप्रैल, थर्टीन अप्रैल से यानी थर्टीन अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से थर्टीन अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से थर्टीन अप्रैल दो हज़ार बीस, दो हज़ार बीस शताब्दी, ध्यान से सुनना, शताब्दी समारोह आयोजन के तौर पे। अब चौदह अगस्त दो हज़ार इक्कीस को पंजाब के तत्कालीन मुख्यमंत्री कैप्टन जो अमरिंदर सिंह जी, जी ने जालियांवाला बाग शताब्दी स्मारक पार्क जो है तो इसका उद्घाटन किया, ध्यान रखना। अब पच्चीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को अमरिंदर सिंह जी के द्वारा वर्चुअल माध्यम से जालियांवाला बाग शताब्दी स्मारक पार्क और बाग जो है इसमें से तो जो सेंचुरी मेमोरियल पार्क की एक आधारशिला रखी गई थी। इस पार्क की स्थापना पंजाब के अमृतसर जिले से रणजीत एवेन्यू स्थित अमृत आनंद पार्क में करी गई है। इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। इसके साथ साथ मुख्यमंत्री ने गुरु नानक देव विश्वविद्यालय में जालियांवाला बाग पीठ की भी स्थापना की घोषणा करी थी। दूसरा, यह जो पार्क है ये चार हजार चार सौ नब्बे स्क्वायर फीट का है और इससे मतलब ज़्यादा पे है। इस शताब्दी स्मारक के तहत सफेद संगमरमर के पांच स्तंभों का निर्माण किया गया है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। ये क्वेश्चन जो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना टू पॉइंट शून्य से जरूर एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा, इसे थोड़ा सा फोकस करना, इसे हाईलाइटर का प्रयोग करूंगा और देखना इसे। देखो भाई, एक मई दो हज़ार सोलह को स्वच्छ ईंधन बेहतर जीवन के नारे के साथ, स्वच्छ ईंधन टाइटल पूछा जा सकता है, स्वच्छ ईंधन बेहतर जीवन।
तो इसके नारे के साथ प्रधानमंत्री योजना जो उज्ज्वला योजना का शुभारंभ बलिया उत्तर प्रदेश से किया गया था। ये कब की बात है? 2016, जब ये पहला मिशन था, ठीक है, यानी फर्स्ट मई 2016 को। कहां से? उत्तर प्रदेश के बलिया से। ये भी पूछा जा सकता है। अब इस योजना का उद्देश्य पारंपरिक ईंधनों जैसे कि लकड़ी हो गया, ट्रेडिशनल ये मतलब ईंधन है, कोयला हो गया, उपले जैसे कंडे आप कहते हैं ये हो गया, इनका उपयोग करने वाले जो ग्रामीण और वंचित वर्ग के परिवारों को स्वच्छ ईंधन जैसे कि एलपीजी उपलब्ध करवाना है। तो इसका ये क्या है भाई, इसका ऑब्जेक्टिव तो पहले ये देखो। इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों की पांच करोड़ महिला सदस्यों को मुफ्त एलपीजी कनेक्शन उपलब्ध करवाने का लक्ष्य रखा गया था। पांच करोड़, जो कि मतलब गरीबी रेखा से जो जीवन नीचे जो बीपीएल वाले। वहीं 2018 में इस योजना का विस्तार करके इसके अंतर्गत सात और श्रेणियों की महिला लाभार्थियों को शामिल किया गया है। 2018 में इसमें विस्तार किया गया और जो सात और श्रेणी की महिला जो लाभार्थी इसमें शामिल किया गया है। क्या क्या ये सात श्रेणी की जो अनुसूचित जाति, ठीक है, पहले तो सिर्फ बीपीएल को था, लेकिन इसमें से अनुसूचित जाति को अठारह में शामिल किया गया, अनुसूचित जनजाति, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, अंत्योदय अन्न योजना, अन्य पिछड़ा वर्ग जो भी ओबीसी, चाय बगान से संबंधित जनजातियां, वनवासी, द्वीपीय क्षेत्र और नदी द्वीपों में निवास करने वाले लोग, ध्यान रखना। इसके तहत एलपीजी कनेक्शन उपलब्ध करवाने के लक्ष्य को संशोधित करते करके अब आठ करोड़ कर दिया गया है, पहले स्टार्टिंग में पांच करोड़। वहीं सात सितंबर 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आठ करोड़वां एलपीजी कनेक्शन औरंगाबाद में, आठ करोड़वां, ध्यान से सुनना, कहाँ? एलपीजी कनेक्शन औरंगाबाद महाराष्ट्र में वितरित किया। 10 अगस्त 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने प्रधानमंत्री उज्ज्वला, तो ये डेट इंपॉर्टेंट है, टेंथ अगस्त 2021, तो उज्ज्वला जो है 2.0 का शुभारंभ किया। जो उज्ज्वला 2.0 का शुभारंभ ये भी उत्तर प्रदेश के महोबा जिले से, किसने? प्रधानमंत्री जी ने, तो महोबा जिले से आभासी माध्यम से किया गया, आभासी वर्चुअली, ठीक है, नॉट फिजिकली, वर्चुअली माध्यम से। वित्तीय वर्ष 2020-21 के केंद्रीय बजट में जो है पीएमयूवाई योजना के तहत एक करोड़ अतिरिक्त एलपीजी कनेक्शन वितरण की घोषणा की गई थी, ठीक है, तो ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके साथ साथ ये अतिरिक्त एक करोड़ एलपीजी कनेक्शन प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जो है।
जो मतलब 2.0 के तहत प्रदान किए जाएंगे एक करोड़। वही प्रधानमंत्री यूआई यानी पीएमवाई 2.0 के अंतर्गत कम आय वाले उन परिवारों को आच्छादित किया जाएगा जिन्हें पहले चरण के तहत इसमें से शामिल नहीं किया गया था। उज्ज्वला 2.0 के तहत लाभार्थियों का पहला जो रिफिल और चूल्हा जो हॉट प्लेट जिसे बोलते हैं तो ये फ्री में दिया जाएगा। पहली बार गैस और चूल्हा एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। ओके, ये ध्यान रखना। चलो आगे विश्व जैव जो कि है विश्व जैव ईंधन दिवस, तो प्रतिवर्ष 10 अगस्त को विश्व जैव ईंधन दिवस, ठीक है, बायोफ्यूल डे के तौर पे मनाया जाता है। तो 10 अगस्त इस आधार पे याद रखना। इस दिवस का उद्देश्य पारंपरिक जीवाश्म ईंधनों के विकल्प और जो गैर जीवाश्म ईंधनों के महत्व के प्रति जागरूकता पैदा करना है। इसीलिए प्रधानमंत्री जी ने वर्चुअली उज्ज्वला 2.0 का शुरुआत किया और साथ ही जैव ईंधन के क्षेत्र में सरकारों द्वारा किए गए जो विभिन्न प्रयासों पर भी प्रकाश डालना है। ओके, अब एक शून्य अभिमान 15 सितंबर 2021 को नीति आयोग ने, किसने भाई, नीति आयोग ने आरएमआई और आरएमआई इंडिया के साथ शून्य अभियान यानी जो है शून्य कैंपेन, ध्यान से सुनना, शून्य कैंपेन की शुरुआत करी। यह उपभोक्ताओं उद्योग के साथ मिलकर शून्य प्रदूषण आपूर्ति वाहनों यानी जो डिलीवरी व्हीकल्स हैं इनको बढ़ावा देने की पहल है। इस उद्देश्य से शहरी क्षेत्र में इलेक्ट्रॉनिक वाहनों को अपनाए जाने में तेजी लाना है। तो शून्य अभियान किससे संबंधित है? प्रदूषण, खासकर इसमें से प्रदूषण जो आपूर्ति वाहन है, जो डिलीवरी व्हीकल्स हैं, तो उनके लिए इलेक्ट् मतलब इलेक्ट्रॉनिक वाहनों को बढ़ावा देना है। ठीक है, एक तो ये। अब लद्दाख में केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना 22 जुलाई 2021 को केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा लद्दाख में केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना को मंजूरी दी गई 22 जुलाई 2021 में। अब वित्तीय वर्ष 2020-21 के तहत केंद्रीय बजट में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने लेह में एक केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना का प्रस्ताव रखा था। वहीं आपको बता दें कि जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 के अंतर्गत जम्मू कश्मीर नए राज्य के दो नए केंद्र शासित प्रदेशों जम्मू और कश्मीर और लद्दाख में विभाजन किया गया। जम्मू और कश्मीर और लद्दाख दोनों यूनियन टेरिटरीज हैं। इसके बाद लद्दाख में भी एक जो केंद्रीय विश्वविद्यालय मतलब जो लद्दाख में अब एक भी केंद्रीय विश्वविद्यालय नहीं रह गया था, तो इस आधार पर जम्मू और कश्मीर में वर्तमान और जम्मू केंद्रीय विश्वविद्यालय और कश्मीर केंद्रीय विश्वविद्यालय स्थित हैं। तो इसीलिए लद्दाख के लिए एक केंद्रीय विश्वविद्यालय की बात करी गई है। ठीक है, तो ध्यान रखना मंत्रिमंडल 2000 मतलब इक्कीस बाईस जुलाई को इसमें से केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना की मंजूरी दी है। 5 अगस्त 2021 को लोकसभा द्वारा केंद्रीय विश्वविद्यालय संशोधन विधेयक 2021 पारित कर दिया गया है। 6 अगस्त 2021 को यह विधेयक राज्यसभा द्वारा भी पारित कर दिया गया है और 12 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति की मंजूरी भी मिल गई है। अब विधेयक के अधिनियम का जैसे ही ये विधेयक ने राष्ट्रपति जी साइन कर देते हैं तो पता है ये बिल क्या हो जाता है, एक्ट हो जाता है, अधिनियम का रूप ले लेता है। इस अधिनियम के माध्यम से केंद्रीय विश्वविद्यालय अधिनियम 2019 में संशोधन कर दिया गया है। अब केंद्रीय विश्वविद्यालय संशोधन अधिनियम 2021 के तहत केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में एक केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना का प्रावधान किया गया है। वहीं इस विश्वविद्यालय का नाम सिंधु केंद्रीय विश्वविद्यालय होगा और यह देश का पहला ऐसा केंद्रीय विश्वविद्यालय है जिसका नाम किसी नदी, सिंधु नदी के नाम पर रखा गया है। तो पहला देश का मतलब ये केंद्रीय विश्वविद्यालय किस नाम से, सिंधु नदी पर, जो कि पहला ऐसा विश्वविद्यालय नदी के नाम पर है। दो चरणों में सात वर्षों के लिए 750 करोड़ के जो बजटी प्रावधान का इसमें बात करी गई है। इस विश्वविद्यालय के बुनियादी ढांचे की स्थापना करी जाएगी। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के बजटी प्रावधानों के माध्यम से भारत की संचित निधि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया द्वारा इस खर्चा दिया जाएगा। इस विश्वविद्यालय का अधिकार क्षेत्र लेह और कारगिल सहित जो है वो लद्दाख क्षेत्र पर, पूरे लद्दाख क्षेत्र पर होगा। ओके, अब एकीकृत बहुउद्देशीय और संरचना विकास निगम, इसे देख लो, ये एक्चुअल में क्या है देखो। आ, इससे पहले मैं आपको क्या करता हूं कि जितना अभी तक हमने पढ़ा ये एक आ, एक लेक्चर में, अब इसके आगे यानी एकीकृत बहुउद्देशीय और संरचना विकास दूसरे में, ठीक है। तो थैंक यू वेरी मच. करीब मैं सात आठ लेक्चर में ओवरऑल कंप्लीट कर दूंगा। ओके, सो फिर मिलते हैं। Okay, bye bye.